Hello and welcome to the studio traders. आज तीन स्टॉक्स हमारी वॉच लिस्ट में थे, Infosys, H U L and I C I C I bank. Infy को आज हमने अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में पोस्ट किया था with the direction. Lower time frame पर देखिएगा, हमने आज का एक resistance level, day time frame का एक रेजिस्टेंस लेवल हमने आप लोगों को मार्क करके बोला था कि अगर प्राइस इसके ऊपर निकल जाता तो हमें इसको सिर्फ और सिर्फ बाइंग करना, सेलिंग नहीं करना है। 1.6% के आसपास का इसने मोमेंटम दिखा था, काफ़ी अच्छा मोमेंटम था और एक अप साइड का डायरेक्शन यहाँ पर बैंक्स के कुछ ऑर्डर हमारे लगे हुए थे जो कि एग्जीक्यूट नहीं हुए थे। तो पूरा आज हमको ये उम्मीद थी कि इस एक रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं, अ, इसको करते हैं ओके परफेक्ट। इसके ऊपर निकल जाने के बाद में प्राइस का जो मोमेंटम वो अप साइड की तरफ रह सकता है। इसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर, जिसको हमने खुद भी ट्रेड किया था और अपने प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में शेयर कर दिया था विद डायरेक्शन के स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना, एंट्री और जो भी हमारी एनालिसिस रही सारी की सारी हमने वहाँ पर शेयर कर दी थी। अब डे टाइम फ्रेम पर हम इसको देखेंगे तो ये भी आज हमारे एक रेजिस्टेंस लेवल से टकराया था। प्रीवियस जब आप इसको बैकआउट करके देखोगे, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ऊपर सबसे पहले नजर डालिए कि वॉल्यूम्स में देखिए क्या हो रहा था। एक यहाँ तक प्राइस जो volume हमारी ये इंक्रीज होती है, यहाँ पर जो वॉल्यूम्स हो रही थी ये इंक्रीज हो रही थी लगातार, बट जो सेलिंग की वॉल्यूम्स थी यानी कि प्राइस का एक रिट्रेसमेंट, हमेशा हम लोगों को मालूम है कि प्राइस जब अप साइड की तरफ जाएगा तो higher high higher lows higher high higher lows करते हुए जाएगा। आज उसी हायर लोज के लिए हमने इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था शॉर्ट साइड की तरफ, जबकि पूरी बुलिश मार्केट थी। ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग के लॉग इन है, प्री लॉग इन है, पोजीशन बुक देखेंगे। सो ओवरऑल जो हमारा, हम्म, पोजीशन बुक में प्रॉफिट है thirteen thousand two hundred forty nine rupees and sixty पैसे का ओवरऑल हमारा आज के trading सेशन का प्रॉफिट रहा। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं and perfect thirteen thousand two hundred forty nine rupees का प्रॉफिट है। एक काफ़ी अच्छा और स्मूथ ट्रेड था। ऑर्डर बुक देखेंगे, यहाँ पर टोटल क्वांटिटीज जो देखिए four one six, four hundred and sixteen quantities के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया। हमारा जो स्टॉप लॉस आया था सात रुपये बीस पैसे का स्टॉप लॉस था। इसके अंदर जो हमने अपनी एंट्री ली थी two five seven zero point four five पर हमारी एंट्री थी, two five double seven point six five पर हमने यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस लगाया था। रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार, परफेक्ट। एंड हमने इसके अंदर जो अपने टारगेट्स बुक किए थे two five three eight point six zero पर हमारे सभी टारगेट्स हमने यहाँ पर बुक कर लिए थे। लेकिन वहाँ पर हमने ये बोला था कि प्राइस और भी नीचे की तरफ जा सकता है, जबकि अपने ग्रुप में जितने मेंबर्स थे उनको हमने पहले ही आउट कर दिया था, बाहर निकलवा दिया था। तो अभी चल के एक एक चीज़ देखते हैं कि क्या हमारा रीज़न क्या रहा और तीनों स्टॉक्स को लेकर के हमारी H U L, I C I C I bank and Infy, इन तीनों स्टॉक को एनालाइज करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हमारी यहाँ पर डे में बन रही थी। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग शुरुआत करेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर से। हिंदुस्तान में डे टाइम फ्रेम पर हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, जितने भी लेवल्स हैं सबको हम डिलीट कर देते हैं। डे टाइम फ्रेम पर यहाँ पर हमारे पास तीन पॉइंट्स निकल करके आएंगे। ये तीन लेवल्स हैं जो कि हिंदुस्तान यूनिलीवर के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पॉइंट का काम करते हैं। अब जैसे यहाँ पर देखिए प्राइस के अंदर हमने जो लेवल्स मार्क किए हैं अपनी यहाँ की कुछ एक इंपॉर्टेंट कैंडल्स को लिया। प्रीवियस जब आप यहाँ पर आओगे तो इस ग्रीन वाली कैंडल एट्थ ऑफ अप्रैल 2020 की कैंडल है, हालांकि बहुत पुरानी ये कैंडल है बट हाँ एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। आज की मार्केट में आकर के प्राइस ने इसी लेवल पर एक रेजिस्टेंस पॉइंट लिया।
हायर हाई तो लग रहे हैं, प्राइस अपसाइड की तरफ जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं यहाँ पर इसको देखने के बाद में प्राइस के अंदर हमें अपने मूवमेंट्स कैच करने होते हैं। अब फाइव मिनट पर आएंगे तो जितनी भी कंफर्मेशन हमको चाहिए हम अपने इन्हीं लेवल से देखेंगे। अब प्राइस ने देखिए क्या किया है, मॉर्निंग में नाइन फिफ्टीन की एक कैंडल है, नाइन फिफ्टीन की कैंडल ने जैसे रिजेक्शन हम लोगों को दिखाया, हमने यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के अपने कुछ सपोर्ट्स मार्क किए और बोल दिया कि यहाँ पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग के लिए जाएंगे, क्योंकि अगर प्राइस को ऊपर की तरफ निकलना है तो वो निकल जाए, फिर हम इसको देखेंगे भी नहीं। हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर हमने पूरे दिन शॉर्ट सेलिंग करने के लिए हम बैठे रहे और लास्ट के जो ये वाली अपनी कैंडल बनी थी यहाँ कहीं हमने अपनी एग्जिट स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर अपना लगाया था, जस्ट अपने स्विंग हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया था एंड एंट्री पॉइंट्स हमारे कुछ इस वाली जगह पर थे। तो बहुत एक सिंपल रेट हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर का था, कोई भी बहुत ज़्यादा डार्क एनालिसिस इसके अंदर हमने नहीं की थी। अब डे टाइम फ्रेम पर आप देखिए कि ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स है, प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चलता चला जा रहा है, लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम्स देखिए, अभी हमने वॉल्यूम्स मार्क की थी ना कुछ, यहाँ पर क्या हो रहा है, buying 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 आती चली जा रही है, लेकिन प्राइस के अंदर क्या है, एक रिट्रेसमेंट तो होता है। अब ऐसा भी नहीं है कि कहीं से भी हम रिट्रेसमेंट के लिए उसको ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। रिट्रेसमेंट के लिए भी अगर हमें वेट करना है तो प्रॉपर हम वेट करेंगे कि प्राइस हमारे एक लेवल तक जाए, एक रेजिस्टेंस पॉइंट तक जाए। अब हमको मालूम है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर में ये वाले पॉइंट्स इसके रेजिस्टेंस पॉइंट है, जिस वजह से हमने इसको ट्रेड किया था। अब फाइव मिनट पर आ गए, फिर से देखिए अब फाइव मिनट पर आ जाने के बाद में सेम रेजिस्टेंस लेवल पर प्राइस ने किस तरह से यहाँ पर रिएक्ट किया है। नाइन फिफ्टीन की कैंडल नीचे की तरफ, प्राइस ने नाइन फिफ्टीन की कैंडल के नीचे आकर के क्लोजिंग कर दी। क्लोजिंग कर देने के बाद में प्राइस हमारा स्टिक हो गया। स्टिक कहाँ पर हुआ है, कल का स्विंग हाई, कल का हमारा ये हाई पॉइंट है, कल के डे के हाई के ऊपर प्राइस हमारा यहाँ पर आकर के स्टिक हो गया। अब जैसे ही प्राइस हमारा कल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा और अपने लोस को ब्रेक करने लगा, यहाँ पर कंफर्मेशन थी कि हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो प्राइस जैसे ही अपने कल की रेंज के अंदर आ गया, इसके कलर हम देखिए चेंज कर देते हैं ब्लैक, इसको कर देते हैं थोड़ा सा डार्क, ठीक है। अब जैसे ही प्राइस हमारा इस ब्लैक वाली कैंडल के अंदर आकर के, ब्लैक वाली लेवल के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा, तो इसके अंदर ये लग गया कि आज हिंदुस्तान यूनिलीवर गया। वैसे हम इसको ट्रेड नहीं करते, इस पर देखिए हमारे एक रेड कलर का एक साइन बना लीजिए, वो तो हट गया, वापस कर देते हैं रेड <laughs> क्योंकि जब इसके अंदर मेरा एक्सपीरियंस बड़ा ख़राब रहा है इस स्टॉक के अंदर, जब भी हम फंसे हैं ना, बहुत बुरा इसने हमें ट्रैप किया है। लेकिन आज हमें कंफर्मेशंस थे तो खुद भी ट्रेड किया और ग्रुप में भी शेयर किया। दूसरा स्टॉक हमारे इन्फोसिस, इन्फोसिस के अंदर बाइंग के कुछ ऑर्डर पड़े हुए थे जो कि एग्जीक्यूट होने थे, जिस वजह से इतना बड़ा मोमेंटम लोगों को कैच करने को मिला। आप देखोगे कि आईसीआईसीआई बैंक, कभी हमने क्या बोला कि आईसीआईसीआई बैंक और इन्फी ये दो स्टॉक थे जो कि हमारी वॉच लिस्ट में थे। प्राइस ने जैसे ही अपने रेजिस्टेंस लेवल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया, इसके अंदर हमने क्या कहा कि आप बाइंग कर लो। क्यों ऐसा कहा था? क्योंकि डे टाइम फ्रेम पर इसने अपने एक बहुत ज़रूरी लेवल्स को ब्रेक किया था अप साइड की तरफ। एक तो ये ब्लैक वाली कैंडल हमारी, इस ब्लैक वाली कैंडल पर, और दूसरे ये वाली मेरी ब्लैक कैंडल, इन दोनों ही ब्लैक कैंडल के ऊपर जाकर के प्राइस जैसे ही सस्टेन हुआ, सबसे पहले कि अगर गिरना होता प्राइस को तो इस रेंज से ही प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर जाता, अगर गिरना होता तो ये गिर जाता। हमने क्या कहा था, प्राइस अगर अप साइड की तरफ जाता है, कॉन्फर्मेशन लीजिए, ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए, बट प्राइस नीचे नहीं गिरा, फिर ये ऊपर ही निकल गया और उसने ऊपर की तरफ जाकर के अपनी क्लोजिंग कर दी, ट्रेड एग्जीक्यूट और अच्छा मोमेंटम दे करके गया। यहाँ पर देखिए इन्फोसिस ने पूरे दिन में कितना मोमेंटम दिखाया है, अप से लेकर के डाउन साइड की तरफ वन पॉइंट सिक्स परसेंट का। और जब आईसीआईसीआई बैंक देखोगे, हालांकि ये भी बहुत अच्छा मूव किया है, लेकिन पूरे दिन का मोमेंटम अपने लेवल से अप साइड की तरफ वन पॉइंट एट परसेंट का।
तो जितना हमारा आईसीआईसीआई बैंक चला है या जितना हमारा इन्फी चला उतना ही आईसीआईसीआई बैंक चला है, लेकिन इन्फी के अंदर मोमेंटम बड़े आए हैं। आईसीआईसीआई बैंक धीरे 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 करके हमारा अपसाइड की तरफ गया। तो दोनों में ही मोमेंटम अच्छे हैं, जबकि बुलिश मार्केट के दौरान हमने एचयूएल को शॉर्ट किया, क्योंकि जिस लेवल से गिर रहा था ना, इसके अंदर अप साइड के मोमेंटम हो सकती है, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो सकता है, एक्सपेक्टेड नहीं था। <laughs> क्योंकि आज ये अपने रेजिस्टेंस लेवल से जिस तरह से रिजेक्ट किया गया है ना, डाउन साइड मोमेंटम। अब इन्फी को देखिए, इन्फी को देखने से पहले कुछ एक ड्राइंग्स हम बनाएंगे, इसको समझिएगा। प्राइस को अगर नीचे की तरफ जाना है तो किस तरह से, एक कैंडल बनी, लो ब्रेक हुआ, कैंडल बनी, लो ब्रेक हुआ, कैंडल बनी, लो ब्रेक हुआ, मतलब प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए नीचे की तरफ गिर रहा है। अब इसको अगर ऊपर की तरफ जाना है तो क्या करना होगा, जाहिर सी बात है प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा। यहाँ पर एक जो गलती होती है जो एक नया ट्रेडर करता है, वो कैंडल्स के हाइस को मार्क कर लेता है जो कैंडल्स फॉर्म हो रही होती हैं। देखिए इसको, इसका हाई ब्रेक हो रहा है, नहीं, यहाँ पर जो चीज़ें मार्क होती हैं, प्राइस अगर नीचे की तरफ गिरा है तो इसने अपने लोस को ब्रेक करते हुए डाउन मोमेंटम हम लोगों को दिखाया। अब यहाँ पर जो हाई भी इंपॉर्टेंट होगा वो इनका हाई इंपॉर्टेंट होगा, इनका हाई इंपॉर्टेंट होगा, और यही हाई, ये वाले ही हाई हमारे लिए एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करते हैं। ये बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। देखिए जितने ईजी लैंग्वेज में हम आपको बता देते हैं, समझा देते हैं ना, इससे सिंपल लैंग्वेज हो ही नहीं सकती। अगर कॉम्प्लिकेट करना हो तो बहुत ईजी है, इतनी कॉम्प्लिकेट मार्केट आपके लिए हो जाएगी कि आप उसको ट्रेड नहीं कर पाओगे, सिर्फ आप रीड करते रहोगे। लेकिन अगर ट्रेड करना है तो बहुत सिंपल हमें मार्केट को लेकर के चलना होगा, ये अपने रेजिस्टेंस पॉइंट से। अब आप इन्फी को देखिए, प्राइस ने क्या किया है, प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ लगातार गिरता हुआ चला आ रहा है, मतलब प्राइस अपने लोज को ब्रेक करता हुआ आ रहा है। देखिए लोज ब्रेक हो रहे हैं लगातार, हमारे लोज ब्रेक हो रहे हैं, लोज ब्रेक हो रहे हैं। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है तो इसे अपने हाइज को ब्रेक करना हो। प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा है, अपने हाइज को प्रोटेक्ट कर रहा है और लोज को ब्रेक कर रहा है। जितने भी हमारे हाइज हैं देखिए वो प्रोटेक्टेड हैं, protected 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 protected. Highs नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और लोज नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। एक हमारी ये मदर कैंडल फॉर्म हुई और प्राइस ने नीचे की तरफ जाकर के इसके क्लोजिंग दे दी। समझिए प्राइस ने एक ये मदर कैंडल फॉर्म की और प्राइस ने नीचे की तरफ जाकर के क्लोजिंग दे दी। अब अगर प्राइस को नीचे गिरना है तो क्या करना होगा, जाहिर सी बात है कि प्राइस को अपने लोज ब्रेक करने होंगे, लोज ब्रेक करने होंगे। बट प्राइस ने अगेन अप साइड की तरफ, मतलब हमारी ट्वेल्थ ऑफ जुलाई की कैंडल के अंदर आकर के इसने ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। अब प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ निकल रहा है। यहाँ पर देखिए कि जो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई की कैंडल है, आप इसका हाई मार्क कर लो। ट्वेल्थ ऑफ जुलाई की ये जो कैंडल हमारी, हालांकि जो ज़रूरी हमारी कैंडल इंपॉर्टेंट है वो इलेवंथ ऑफ जुलाई की कैंडल है अपने सिग्निफिकेशन के अकॉर्डिंग। यहाँ पर जो ज़रूरी कैंडल वो ये वाली कैंडल है। अब यहाँ से रीड करिए कि प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है, बट अगेन ये वापस अपनी इस रेंज के नीचे अंदर आकर के क्यों ट्रेड करने लगा। अब आप फाइव मिनट में आ जाओ। फाइव मिनट में देखिए आज प्राइस ने जो अपनी ओपनिंग दी वो हमारे इस लेवल के अंदर ओपनिंग दी, मतलब कि मेरे लेवल के अंदर आकर के ट्रेड करा है। जिस रेंज के नीचे प्राइस ने दो दिन तक ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, कल एक पॉजिटिव क्लोजिंग और आज एक gap up opening, gap up के बाद अगर प्राइस को नीचे की तरफ गिरना है तो ये गिर जाए। हमने क्या कहा था कि प्राइस अगर इस वाले लेवल के ऊपर निकलता है ना, आप बाई कर लो, सेलिंग के लिए सोचना भी मत। तो <laughs> यहाँ पर जितने भी ऑर्डर हमारे बाइंग के थे सारे के सारे एग्जीक्यूट हुए, और कुछ बाइंग्स के ऑर्डर यहाँ पर रखे हुए भी थे कि जो पेंडिंग पड़े हुए थे, उन पेंडिंग ऑर्डर्स के पड़े होने की वजह से प्लस जो स्टॉप लॉस यहाँ पर आज के दिन हिट हुए हैं, इस वजह से हमें इतना बड़ा मोमेंटम देखने को। यहाँ पर समझने वाली चीज़ क्या है, डे टाइम फ्रेम की अपनी एनालिसिस। ये देख पा रहे हैं किस तरह से हम लोग कैंडल्स को रीड करें, कैसे उसका सिग्निफिकेशन निकालें, उन सिग्निफिकेशन का यूज़ करें अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। सिंपल सी चीज़ें, कोई इसमें के अंदर दिमाग नहीं लगाना है। एक कैंडल प्राइस अगर नीचे गिरना है तो नीचे गिर जाए, इसको अपने लोज ब्रेक करने होंगे। अगेन प्राइस आज इसके अंदर गैप अप ओपनिंग क्यों दे रहा है, और वो भी volume ब्रेकआउट के साथ। जब आप इसके अंदर volume देखोगे तो यहाँ पर जो volume का ब्रेकआउट ये मार्केट क्लोज हो जाने के बाद में हमको दिख रहा है, बट 9:15 पर प्राइस ने ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेकआउट कर दिया था। 9:15 पर देखिए 5 मिनट की जो कैंडल है हमारी, ये देखिए इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट कर दिया है, मतलब कल से ज़्यादा आज की volume से। तो मोमेंटम की स्पीड तो ऐसे भी इंक्रीज होनी थी, और डे टाइम फ्रेम की जब हम एनालिसिस कर लेते हैं तो इससे और हमारा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है। आईटी सेक्टर काफ़ी दिन से गिर रहा है, रिट्रेसमेंट जिस तरह से हमने हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर बोला higher high higher lows higher high higher lows, उसी तरह यहाँ पर लोअर लो लोअर हाइज, सभी लोगों को मालूम है लोअर लो लोअर हाई होता है, हायर हाई हायर लो। यूज़ कैसे करना है, सिंपल सी चीज़ है, प्राइस को रीड करना होगा आपको। रीड करिए, समझने की कोशिश कीजिए, मार्केट को समय दीजिए, टाइम दीजिए, ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। कुछ कोई बहुत ज़्यादा टफ चीज़ें नहीं है। जो मार्केट आपके लिए बन रही है वही मेरे लिए भी बन रही है, कोई अलग से मार्केट फॉर्म होकर के नहीं आ रही। जस्ट फ़र्क है यहाँ पर प्राइस को रीड करने का। जो न्यू बायर्स होते हैं, जो नए ट्रेडर होते हैं, उनका क्या है, मार्केट में आए उनका ट्रेड रन होना चाहिए, भले ही वो नेगेटिव में हो, आए हैं तो बस ट्रेड चलना चाहिए उनका, तुरंत भले ही 150 क्वान्टिटी जो मार दी, बस ट्रेड मार दिया, मार देना है। वरना अंदर से लगता है ना हम मार्केट में बैठे हुए भी 2-3 घंटे से ऊपर हो चुका है और ट्रेड भी हमारा नहीं चल रहा, हम क्या करें यहाँ पर, मार दो ट्रेड, चलो। ना तो उसमें कोई एनालिसिस है, ना तो कोई मनी मैनेजमेंट है, ना वहाँ पर कोई प्रोफेशनलिज्म है, कुछ नहीं है। मन में आया बाई कर लिया, ग्रीन कैंडल देख करके तो अक्सर लोग बाई करते हैं। आप बाई करते हो मार्केट वहीं से नीचे, आप शॉर्ट मारते हो वहीं से मार्केट ऊपर। कुछ चीज़ें हैं, मार्केट को समय दो, बहुत सारी चीज़ें आपको समझाएगी मार्केट, खुद ब खुद समझाएगी। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो से कुछ ना कुछ आपने ज़रूर सीखा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर कुछ क्वेश्चन है, कोई डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे क्लियर कर सकते हो, अपने क्वेश्चन पुटअप कर सकते हो। Thank you and we will meet again.